नमस्कार स्वागत है आप सभी का बैहू अपर्णा मौज़म वक्त हो गया है खबर असरदार का जहां सबसे पहले बात कर लेते हैं शपत गहन समारो की मध्य प्रदेश में कल मोहन यादव प्रदेश के मुख्यमंत्री के तौर पर शपत लेंगे लाल परेड ग्राउंड बे कारेक्रम को भव्वी बनाने की तयारी बीजेपी की तरफ से की जा रही है कारेक्रम में पीम नरेंदर मोधी के अलावा अमिश शाहा और बीजेपी के रास्ट्रिया ध्यक्ष जेपी नडड़ा शामिल होंगे ये पूरी रिपोर्ट देखिए MPK नए मुख्यमंत्री के शपत ग्रहन के लिए लाल परेड ग्राउंड का मोती लाल नहरू स्टेडियम तयार हो रहा है दोपहर बारह बजे मोहन यादव के साथ ही दोनों डेपिटी सीम यानि राजेंदर शुकला और जगदीश देवडा शपत लेंगे इसके अलावा कुछ मंत्रियों को भी शपत दिलाई जा सकती है अमाम जो तैयारियां हैं अब उनको अंतिम रूप दिया जाने लगा जिस तरीके से कल मुख मंत्री के नाम का एलान हुआ और उसके बाद कल रात को ये डिसाइड हुआ कि तेरा तारीक को यहनी कल 36 गर्ण में भी है और मंत्य प्रदेश में भी कल शपत ग्रण होगा शपत ग्रण कारक्रम में बीजे पी के कई दिगजनेता शामिल हो सकते हैं मसलन प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी, गुरह मंत्री अमिट शाह, बीजे पी के राष्ट्रिय अध्यक्ष जे पी नडड़ा इसके अलावा कई राज्यों के मुख्य मंत्री भी इस कारक्रम में शामिल हो सकते हैं कारक्रम को लेकर भोपाल में बीजे पी दफ्तर में बैठक हुई बैठक में नव निरवाचित सीम मोहन यादव ने भी शिरकत की और तमाम जानकारियां ली कुल मिला कर बीजे पी के नए मुख्य मंत्री के लिए करीब-करीब स्टेज तयार है मध्य प्रदेश में मुख्य मंत्री और दो डेपिटी सीम के नाम का एलान हो चुका है ऐसे में मोहन यादव के मंत्री मंदल में कौन-कौन चहरा होगा इसके भी कयास लगाए जाने लगे हैं कुछ संभावितों के नाम को लेकर चर्चा हो रही हैं कौन-कौन से वो नाम है इस रपोर्ट में जाने हैं मोहन यादव को मध्य प्रदेश की कमान मिलने के बाद अब मंत्रियों पर सस्पेंस पना हुआ है मोहन यादव कैबिनेट में कुछ संभावित मंत्रियों के नाम सियासी गलियारे में चर्चा में हैं मसलन, एंदल सिंग कसाना, प्रद्यम्न सिंग तोमर, भूपेइंद्र सिंग, गोविंद सिंग राजपूत, एंजिनियर प्रदीप लारिया, शैलेंद्र कुमार जैन, हरिशंकर खटी, तिविराज सिंग, जैसिंग मरावी, संजे सतेंद्र पाठक, ओम प्रकाश धुर्व ये कुछ नाम है जिन पर चर्चा हो रही है आलांकि वास्तव में वो चहरे कौन से होते हैं इस पर सस्पेंस शपत ग्रहन के बाद स्पष्ट होगा तो मत्रप्रदेश के साथ साथ कल 36 गड़ में भी शपत ग्रहन समारो है 36 गड़ में विश्णुदेव साई के सीम चुनी जाने के बाद शपत ग्रहन समारो को लेकर तयारियां तेज हैं बुधवार याने 12 दिसंबर को दोपहर दो बजे साइन्स कॉलेज ग्राउंड में नई सरकार का शपत ग्रहन समारो होगा 36 गड़ में सीम विश्णुदेव साई की अगवाई में नई सरकार की ताज पूशी होगी बुधवार को दोपहर दो बजे राइपुर के साइन्स कॉलेज ग्राउंड में शपत ग्रहन समारो होगा जिसमें इस सीम विश्णुदेव साई समें दस मंत्री बद और गोपनिता की शपत लेंगे जिसमें दो डिप्टी सीम भी शा मिल होगे 36 गड़ में बीजेपी सरकार के शपत ग्रहन समारो में पीम मोदी भी श्टा मिल होगे इस मौके पर केंद्रे ग्रह मंत्री अमिश शा, बीजेपी के राश्ट्री अध्याक्ष जेपी नडडा और बीजेपी शासित राज्यों के सीम भी मौजूद रहेंगे देश के प्रधान मंत्री मनी नरेंद्र मोदी जी, हमारे पार्टी के राश्टी अध्याद चादर्नी जगत प्रकास नडडा जी, देश के ग्रह मंत्री आधर्नी अमिश साजी, अनेक राज्यों के मुक्ष मंत्री, केंद्री मंत्री, समाच के विभिन वर्ग के जो प्रति पुर्सियम भूपेश बगेल को भी शपत ग्रहन समारों में शामित होने के लिए निमंतरन दिया गया है। खुद सीयम भूपेश बगेल से मिलकर शपत ग्रहन समारों में आने का नियुता दिया। बहराल लंबे इंतजार के बाद आखिरकार 13 दिसंबर को 36 गड़ में नए मंतरी मंडल का गठन हो जाएगा। पाँच साल बाद 36 गड़ में बीजेपी ने वापसी कर ली। अब उनके सामने चनौती होगी अपने घोशनापत्र को पूरी करने की। जिसकी उमीद प्रदेश की जनता ने लगा रखी है। ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज 18 राइपूर। 36 गड़ की राजवीती और सरकार में बिलासपुर का दबदबा रहा है। धर्मलाल कौशिक और भी नाम चरजाओ में है। 36 गड़ में पहले विधान सभाचुनाव के बाद बीजेपी सत्ता में आई जो 15 साल तक जारी रहा है। साल 2003 से 2013 तक बीजेपी 36 गड़ में सत्ता में रही। इस दौर में बिलासपुर जिले की धमक राज्य और सत्ता में बरकरार रही। पहली सरकार से लेकर साल 2013 तक राज्य की सत्ता और प्रदेश की राज्य नीती में जिले के दिगज नेताओं ने अपने कामकार्ज के दम पर असरकारी भूमिकाय निभाई। को चाहे हम मत्यक्रदेश में रहे हो चाहे चत्तिस गण में सत्ता और संगतन में बहुत ही महत्वन्द दाई जाई तो मिलते रहा है गवरो-शाली इतिहास रहा चाहे संगठन में मानी लखिराम जी अगरवाल को प्रदेशत देश के रूप में कारी करने का उश्र मिला हो चाहे दरबलाल कोशिग जी चाहे वर्तमान में अरूंसाओ जी इसी प्रकार भारती जन्ता पार्टी की सरकार में भी बिलासपुर जिले को प्ररयात उमीद है कि हमारे पहुत ही वरिष्टितम लोग चून करके आएं तो बिलासपुर जिले और बिलासपुर संभाग को बहुत अच्छा प्रतिनी दिर्ती सरकार में मिलेगा बीजेपी के कद्दावर नेता अमारा गरवाल, धरमलाल कौशिक और पुन्नूलाल मोहले ऐसे नेता हैं जिनके आसपास जिले की सियासत घुमती है सत्ता के केंदर में तीनों की बराबरी की भागेदारी रही है तीनों नेताओं के बीच आपसी समझदारी और सामंजस से ऐसा है कि समर्थक कार्य करता हूँ या फिर प्रशासनिक अवसर अपने हिसाब से काम कर लेते हैं और सत्ता से लेकर संगठन तक अपनी धमक भी बनाए रहे हैं कांगरेस सरकार में जो उपक्षा हुई उसको तो कांगरेस के यहां के विधाय को पाथ सल जंडा फाराने भी दिया और जो बंगल से जंडा फाराने आई वो भी चली गई कि बेजा कबजा नहीं करना चाहिए, अध्रिकित कबजा रहना चाहिए, तो बेजा कबजा किये तो जंता ने उसके भी विदाई कर दी, लेकिन मैं एक कहना चाहता हूं कि हमारे प्रदेश, छोटा सा प्रदेश है, सरगुजास लेकर के बस्तर तक सारे हमारे उसमें समाहित ह प्रदेश की सत्ता में एक बार फिर बिलासपुर जिले की भागिदारी को लेकर चर्चा तेज हो गई है ऐसे में बिलासपुर के लोगों के साथ साथ पूरे प्रदेश की निगाहें मंत्री मंडल पर है उमिष मोर्या न्यूज़ेटीन बिलासपुर और एक बार फिर से बात करते हैं मध्र प्रदेश में जो मुलाकाते हो रही है उन तस्वीरों की भी मोहन यादव का नाम बतोर मुख्यमंत्री आने के बास नहीं मुलाकाते का मुलाकातों का सलसला जारी है है मोहन यादव ने नरुतम मिश्रा से मुलाकात की जब की कमलनात में मोहन यादव से मुलाकात कर उन्हें बढ़ाई दी मध्यप्रदेश में नई सरकार की गठन की तैयारियों के बीच भेट मुलाकातों का दौर भी चल रहा है मोहन यादव पूर्ग्रिमंदरी रहे नरुतम मिश्रा के आवास महँचे और उन से मुलाकात की नरुतम मिश्रा ने उनको मोखी मंदरी बनने परवधाई दी हमारे वरिश्ट सरमाता है और उनका भूत लम्बा सलस्दिए क ऑग कारे कान्व हुए इससे पहले PCC चीट कमलात मोहन्यादव से मुलाकात करने पहुँचे कमलात ने मुख्यमंत्री जुने जाने पर उनको बढ़ाई दी दोनों ही नेताओं के बीच वियाएपी के स्थाउस मुलाकात हुए बढ़ाई दिने में आया था मैंने का था मद्यपिदेश की विकास के लिए जो हमारा योगदान होगा तरूर होगा करेगा मद्यपिदेश की मद्दातों की मद्यपिदेश की बवेश्य की अब यह सब बात सोच रहे हैं सबसे चर्चा कर रहा हुए इस पीच पीजेपि की दिक्च देता उमा भारती से भी मोहन यादव ने मुलाकात की इससे पहले कल मोहन यादव ने शिवरा सिंग चौहान से घर जाकर मुलाकात की थी और उनका आशिरवाद लिया था मुलाकातो और बधाईयों का ये दौर आने वाले वक्त में भी जारी रहेगा और ये सियासत का संसकार है जहां पक्ष और विपक्ष दोनों सुर्फ बधाई के लिए एक हो जाते हैं मोहन्यादव कल मुख्यमंत्री पत की शपत लेंगे उधर मोहन्यादव के समर्थक और परिवार के लोग जश्न में डूबे हो हैं क्या हाल है मोहन्यादव की ससुराल का आएए वो दिखा देते हैं आपको मोहन्यादव के मुख्यमंत्री बनाए जाने की सूचना के बाद से एक तरफ समर्थक जश्न मना रहे हैं तो दूसरी तरफ उनके ससुराल, सुल्तानपुर में भी जश्न है. ससुराल वालों ने एक दूसरे को मिठाई खिला कर बढ़ाई दी. नगर कोटवाले के डिहवा महले के रहने वाले ब्रहमादीन यादव की बेटी, सीमा यादव की शादी मोहन यादव से हुई है. मोहन यादव की ससुर ने इसे इश्वर का आशिरवाद कहा. मोहन यादव की विधान सफा चुनाओं में उजयन दच्छन से जीद की हैट्रिक लगाई. और इसके साथ ही पार्टी हाई कमान ने बड़ी जिम्मदारी देते हुए प्रदेश की कमान सौब दी. मोहन यादव का परिवार इस उपलब्धी से काफी खोश है. तो एक तरफ जश्न है, खुशी का माहौल है और दूसरी तरफ शिवराज सिंग चौहान की खरी-खरी है. शिवराज सिंग चौहान ने लाडली बहनों से मुलाकात की और इस दौरान वो भावग दिखे. शिवराज ने पार्टी के उठ्थान और जनता के लिए काम करते रहने की बात कही. साथी ये भी कहा कि वो दिल्ली नहीं जाएंगे. सियासत में बयानों के माइने निकाले जाते हैं और लाडली बहनों से मुलाकात के बाद शिवराज सिंग ने जो कुछ कहा पहले गूस सुनिये. एक बात मैं बड़ी विनम्रता के साथ कहता हूँ कि अपने लिए कुछ मांगने जाने से बहतर मैं मरना समझूँगा. वो मेरा काम नहीं है. इसलिए मैंने कहाता मैं दिल्ली नहीं जाएंगा. उन्होंने उम्मीद जताई की मोहन यादव के नित्रत्व में प्रदेश का तेजी से विकास होगा. मैं प्रदेश के नए मुख मंत्री स्री मोहन यादव जी को दोनों होने बाले उप मुख मंत्री स्री जगदीश देवड़ा जी और स्री राजन्द सुक्ल जी को बहुत बहुत बधाई देता हूँ. मुझे पूरा विश्वास है के मुख मंत्री स्री मोहन यादव जी के नित्रत्व में भारती जनता पार्टी की सरकार जो तेजी से काम चल रहे हैं उनको पूरा करेगी. विधान सभाच चुनाओ में बीजे पी की बंपर जीत में लाडली बहना योजना का एहम रोल माना जा रहा है. ऐसे में बहने भी शिवराज से मिलकर भावक दिखाई दी. लेकिन शिवराज ने अपनी जिम्मदारी को लेकर जो कुछ कहा उसके अलग-अलग माईने निकाले जा रही हैं. तो शिवराज सिंग चोहान के बयान के अलग-अलग माईने हर कोई अपने-अपनी सहुलत के हिसाब से निकाल रहा है. तो महीं कॉंग्रस को मौका मिल गया है तंस करने का. कॉंग्रस की विधायक दिनेश गुरुजर ने तंस कस्तेवे कहा कि शिवराज सिंग ने सभीमान का परिचे दिया, बीजेपी ने सभी वर्गों के साथ चल किया है. क्या कहा सुनवा पेहां. क्या कुंग्रस के लिविधा प्वाच के विधाय ही किरार समाज के साथ हुआ, लोधी समाज के साथ हुआ, राजपू समाज के साथ हुआ है. कि भारती अंता पार्टी ने और बैसवर के साथ जो भारती अंता पार्टी ने चार चेहरे सीम के बनाए और चारों से चेहरे अन्य अन्य समाज के थे राजपू समाज से बैसवर के से किरार समाज से लोधी समाज से इन सभी समाजों साथ भारती अंता पार्टी के दिल्ली के नेताओं ने चल किया है और चल कई परणाम है इतने कुंठित होकर दुखी होकर शिवराज्दी ब्याम दे रहे हैं राज़वा की सरकार बनेगी बाज़वा की सरकार बन चुकी है और पूर मुखवंती शुराज सिंग चौहांजी ने डॉक्टर मुहन यादो जी का नेता के रूप में नाम प्रसावीत किया है सभी वरिस लोगों ने समर्थन किया है अब वह बहुत जल्दी शपत लेंगे और कामकाज आगे बढ़ेगा आपको भी डिप्टी सीम का पत दिया देखा चौती सरकार में आखरी समय में आपको मंत्री बनाए गया तो कितनी उम्मीद हैं आपको भी सी अब कल शाबत ग्रहन हो जाए तब सारी स्थितियां इसपश्ट होंगी और फिर मैं आपके सवालों का जवाब दूँगा विकास को लेकर क्या सुथ प्रदेश के विक हम इसी सोचासन को आगे बढ़ाएंगे और मर्द प्रदेश को हिंदुस्तान का सबसे बहतर जिला बनाने का जो लक्ष है उसको पूरा करेंगे तो ये राजन सुकल जिन का साथ वर पर ये कहना है कि मर्द प्रदेश को बहतर मर्द प्रदेश बनाने का प्रयास जो है वो ये सरकार करेगी कमरावन दीपकुमार के साथ सेलेंसी की नुजेटिन भुपाल तो वहीं सीधी से बीजेपी विधायक रिधी पाठक से भी खास बातचीत की नियुजेटिन की टीम ने आई ये सुनते हैं निर्वाचीत विधायक रिधी पाठक यहाँ पर मोजूद है हम बात करते हैं आपको इस नए सीम चुनके बढ़ाई जी आपको इबहुत वह बढ़ाई मद्व देश को बढ़ाई भार्दी जनता पार्टी का धन्यवाद नरिन भाई मोदी जी का धन्यवाद हमारे सभी वरिष्ट वरिष्टों का धन्यवाद वरिष्ट संग्ठक का धन्यवाद भार्दी जनता पार्टी का धन्यवाद कि सर इस बार मंत्री मंडल में भी चर्चा है कि इस बार महिला ने बहनों ने हमेशा अपनी जिम्मेदारी का निर्भण किया है हमेशा सिर्फ इस बार नहीं इस बार तो राडली वहना के रूप में वह हमारे साथ आई हैं लेकिन आपने देखा कि 27 साल से फुराना लंबित हमारा तो उसके बाद एक अलग उत्साव बनकर हमारे पूरे प्रदेश में पूरे देश में बेहनों ने अपने उत्साव को दिखाया और उन्हें ने कहा हमारे में आत्म विस्वास दुगनी शम्ता में कुड़कर आ गया है इसलिए उन्होंने अपनी जिम्मेदारी से लेकर लाडली बहना हो या एक नई आत्म विस्वास भरपूर हमारी लवरेज हमारी बहने हो उन्होंने अपनी जिम्मेदारी के लिए आपका भी नाम सबसे आगे है मेरा नाम कारेकरता की रूप में सबसे आगे है और आगे रहे और मुझे लगता है कि ये सबसे बड़ी उपलग देगी लेकिन उनके लिए सबसे बड़ी जिम्मेदारी ये कारे करता है कि ये केमरामन खिलान के साथ शेलेंस वान नीवेटिन बोपाल और अब रुक कर लेते हैं को दूसरी खबरों का खंडवा से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जहां एक मासूम के साथ गलत हरकत करते हुए कैमरे में एक शक्स रिकॉर्ड हुआ है बच्ची के साथ गंदी हरकत की है ये विडियो सोशल मीजिया पर वारल हो गया है खंडव की करतूत इसने बच्ची के साथ गलत हरकत की है और अब पुलिस इस बच्ची की इस बच्ची के साथ गलत हरकत करने वाले इस शक्स की तलाश कर रही है तो खंडवा से ये खबर आपको बता रहे हैं जहां पुलिस को तलाश है उस युवक की जिसने मासूम के साथ गंदी ह खरकत की है उसका सुबूत भी वहां लगे कैमरे में रिकॉर्ड हुआ है और अब खबर मुरैना से जहां संसनी खेज घटना सामने आए जहां एक महिला के गले पर उसके देवर ने फावड़े से हमला कर दिया और खुद ही थाने पहुंच कर घटना की जानकारे दी सूचना पर मौके पर पहुंची पुलिस ने देखा कि महिला की सांसे चल रही थी जिसके बाद आनन पानन में महिला को अस्पताल में एडमिट कर आए गया जहां डॉक्टर ने महिला को बाद में म्रत्कोशित कर दिया वहें पुलिस के मताबिक देवर ने अवैत संबंदों में मेरी जानकारी में था है कि गंबी रूप से घायल कर दिया है आप लोग बता रहे हैं कि मुल रूप से वह घटना करम की बज़ाए साइद अबैद संबंद जो पर्थम द्रश्टा आ रहा है कि अनैतिक संबंद के कारण यह घटना हुई है प्रदेश में लाडली लक्ष्मी और लाडली बहना योजना से मामा और भाई के रूप में लोगप्रिय हुए शिवरासिंग चौहान को फिर से सीएम की कुरसी पर बठाय जाने की मांग जोरो पर है यह मांग शिवराज के समर्था के विधायक नहीं बलकि प्रदेश की लाडली बहने कर रही है दमों से कुछ तस्वीर सामने आई है जहां बीजेपी आराकमान से फिर से शिवरासिंग चौहान को प्रदेश का मुक्रमंत्री बनाये जाने की मांग की गई है देखिए कल मधर प्रदेश में चापत गहर समारो इसके बावजूद भी इस तना की मांग उठ रही है हम लोग जे चाहते हैं कि हमारा भईया सिवराज वापस नहीं आएगा तो हम लोग धनना पर बैठ जाएंगे अंसन पर बैठ जाएंगे खाना पीना सब कुछ छोड़ देंगे अपना घर परीवार भी छोड़ देंगे लेकिन हम लोग चाहते कि हमारा सिय मुक्रमंत्री सिर्प सिवराज सिंग्चावान होना चाहिए क्योंकि उनके पीछे हमारे परीवार में हमारी इज़्जत से लूग है लोग से रैसिंग भाया केलिए दो आरा बुलान अचायते हैं उन Xu को उनी फट वोड़ दी थी तो उनी केलिए हटा की हुआ के लिए बहुत-फ़ूड है इसलिए हम लोग संदर्कांट या हमारी भाया के लिए उनीको बहुंदी हैं लोगाने किसी की हरू तो खबर असरदार में मेरे साथ फिलाल इतना ही लेकिन आगे जरूर देखिए व्यक्ति विशेश इसमें हम आपको दिखाएंगे कैसे जमीन पर काम करने वाला एक कारेकरता जो विधायक दल की बैठक से पहले तीसरी पंग्ति में बैठकर सबी विधायकों के साथ तस्वीर के चा रहा था वो कल प्रदेश का मुख्यमंत्री बनने जा रहा है जरूर देखिए व्यक्ति विशेश